हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी। तो दोस्तों, रेलवे ग्रुप डी रिजल्ट को लेकर बहुत बड़ी खबर यहाँ पे निकल के आ रही है। इसके बारे में हम विस्तार से बात करेंगे, लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट है, एक निवेदन है, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। यहाँ पे आपको रेलवे से संबंधित पल पल का अपडेट मिलता रहेगा। दोस्तों, यहाँ पे खबर आप देख पा रहे होंगे, ये आज की अपडेट है सत्रह नवंबर की, और यहाँ पे लिखा हुआ है rrb group D का परिणाम इसी सप्ताह घोषित होने की पूरी संभावना है। पहले इसके बारे में पढ़ लेते हैं, उसके बाद अपने विचार रखते हैं कि क्या कहानी है और क्या सत्यता है। ये नई दिल्ली का अपडेट है। रेलवे ग्रुप डी परीक्षा का परिणाम इसी सप्ताह घोषित होने की उम्मीद है। सूत्रों की माने तो पांच चरणों में आयोजित हुई rrb group D की भर्ती के पांच चरणों का परिणाम एक साथ आ सकता है। यहाँ पे पूरी खबर आप देख पा रहे होंगे। अभ्यर्थी एक साथ इन पांच चरणों का रिजल्ट रेलवे बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर चेक कर सकेंगे। छात्रों को इसी परीक्षा से जुड़े सभी अपडेट को ध्यान से पढ़ना चाहिए। परीक्षा में चयन प्रक्रिया तीन चरणों में होगी। पहला कंप्यूटर आधारित परीक्षा जिसका आयोजन हो चुका है, इसके बाद फिजिकल एग्जाम का आयोजन किया जाएगा और अंतिम में मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। इन तीन चरणों को सफलतापूर्वक पूरा करने वाले उम्मीदवार को ग्रुप डी पद पर भर्ती के लिए मतलब उन्हें उन्हें भर्ती कर लिया जाएगा, उनकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। तो दोस्तों ये अपडेट यहाँ पे निकल के आ रही है। इसी हफ्ते की बात की जा रही है। देखिए इसी हफ्ते तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन ऐसी उम्मीद की जा सकती है कि हाँ भाई इसी महीने आपका रेलवे ग्रुप डी का परिणाम आ सकता है, या यूं कहें अगले सप्ताह आपका रेलवे ग्रुप डी का परिणाम आ सकता है। बाकी रेलवे भर्ती बोर्ड इस समय मिशन मोड पे काम कर रहा है, आप जानते हैं, तो कुछ भी हो सकता है, कितना भी जल्दी कुछ भी किया जा सकता है। पर जहां तक हमारा मानना है अभी थोड़ा समय है और अगले वीक तक परिणाम आने की संभावना है। फिलहाल ये आज की अपडेट थी। जैसे ही आगे कोई सूचना मिलती है हम आपको बताएंगे। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।